Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे ही होंगे। तो गाइज़ मैंने सोचा कि मैं ना अपने ड्राइंग रूम का लुक ना थोड़ा सा चेंज कर देती हूँ, क्योंकि एक ही जैसे कवर, एक ही जैसे देखते देखते ना हम लोग बोर हो जाते हैं, हमारी आंखें भी थक जाती हैं, तो थोड़ा चेंज करते रहना चाहिए। हम लोग अपनी बेडशीट वगैरह भी चेंज करते हैं। तो मैंने अपने सोफे को नया लुक देने की सोची है। अभी तो आप देखिए ऐसा दिखता है इस तरह से। तो मैंने जो कवर लाए ना वो दो तरह के लाए हैं, एक तो मैंने यहाँ बैक के लिए लिए और एक नीचे के लिए। तो दोनों में ना फैब्रिक उनका सेम है, लेकिन उनका ना जैसे ये वाले मैंने लिए जो नीचे से कटिंग वाले हैं, ये मैं बैक पे लगाऊंगी। और इसी के साथ ना मैंने कहा कुछ नया लुक देते हैं, सेम सेम तो लगाते ही हैं, और ये मैंने भी लगाए हुए थे, सभी लगाते हैं, तो ये काफी पुराना सा हो गया है। और इसके साथ ना जो नीचे नीचे मुझे लगाना है ना, ये मैंने इस तरह के लिए ऐसे, ये देखिए, ये दोनों का फैब्रिक सेम है, डिजाइन अलग है। ये कट में है और फ्लोरल डिजाइन है, और ये नीचे का डिजाइन है। तो ये लुक ना देखती हूँ कुछ एक्सपेरिमेंट करके कि कैसा लगता है, बैक का अलग और नीचे का अलग करके देखती हूँ। जो मेरे पहले कवर हैं वो थोड़े लाइट हैं और जो अब लाई हूँ वो इससे थोड़े से डार्क है। वैसे तो सेम सा ही कलर है, लेकिन क्योंकि यही वाला कलर मेरे ड्राइंग रूम में और मेरे सोफे पे ना सूट करता है, क्योंकि वॉल और सोफ़ा जो है ना वो मैचिंग मैचिंग कलर का है, तो बीच में जो कवर है ना वो मुझे कंट्रास्ट में ही डालने पड़ते हैं। ये वाले जो कवर है ना थोड़े सिल्की से हैं, और जब इनको कट किया ना मैंने, वैसे तो नाप के ही लाई थी, लेकिन बीच बीच में से कट करके पीसेस निकालने पड़े हैं। तो जहाँ से कट किया है ना तो थोड़े थोड़े से इसमें से थ्रेड बाहर आ रहे हैं। तो इनको मैंने सोचा है कि इनको इंटरलॉक करा दूंगी। वैसे अभी तो मैंने ये बिछा दिए हैं क्योंकि मुझे ये देखने थे कि ये लग कैसे रहे हैं। एक नया एक्सपेरिमेंट था मेरा, तो इसलिए मुझे थोड़ी क्यूरियोसिटी भी थी कि देख लूँ कैसे लग रहे हैं। लेकिन अभी मैं इन्हें ले जाऊंगी इंटरलॉक करवाने के लिए।
ऊपर के तो लगा दिए हैं, अब नीचे के बिछा रही हूँ, देखती हूँ कैसे लगता है। साइड वाले सोफे का एक पीस मैंने ज़्यादा लिया है क्योंकि एक तरफ से मैं उसे थोड़ा सा हैंग करके नीचे तक रखती हूँ ताकि वो ना दीवान का लुक दे, दे सके उधर से। तो और आधा मैं इधर से उस सीट कवर को अंदर की तरफ मोड़ कर और तब उसे बिछाती हूँ फोल्ड करके उसे। और सोफ़ा कवर ना थोड़ा सा लंबा होना ज़रूरी है कि ताकि उसे ना अंदर दबाया जा सके, और अगर उसे अंदर नहीं दबाएंगे ना हम तो वो उस पे से स्लिप करता रहता है, इधर उधर गिरता रहता है। और जब हम लोग बैठते हैं तो उस पर सिलवटें भी बहुत ज़्यादा आ जाती हैं, इसलिए इसे ये बिछा दिया है मैंने हैंडल पर भी कवर, और हैंडल पे मैंने वही वाला कवर बिछाया है जो नीचे सीटिंग वाले एरिया में बिछाया था। वैसे हैंडल का दूसरा ऑप्शन भी था कि इस पे फ्लोरल वाला जो कवर जो बैक पर लगाए हैं मैंने वो वाले भी मैं लगा सकती थी, पर मुझे लगा कि फ्लोरल वाला ना बहुत ज़्यादा हो जाएगा, अच्छा ना लगे कभी। तो ये देखिए मेरे कवर बिछ गए हैं। अब आप इसका नया लुक देखिए मेरे सोफ़े का कैसा लग रहा है और मेरा ये एक्सपेरिमेंट कैसा लग रहा है। आप लोग मुझे प्लीज़ बताना ज़रूर कि ये अच्छे लग रहे हैं या नहीं लग रहे हैं, क्योंकि मैंने भी फर्स्ट टाइम ऐसे एक्सपेरिमेंट किया है, वरना तो सेम ही कवर बिछाती हूँ मैं ऊपर और नीचे दोनों तरफ। चलिए कवर तो मेरे लग गए हैं और अब बारी आती है सोफ़े की पूरी एक्सेसरीज उस पर लगा देने की। सोफ़ा जितना कवर लगा के सुंदर लगता है उतना ही उस पर जब हम अच्छे से कुशन लगाते हैं तो उससे उसकी सुंदरता डबल हो जाती है और हमारा ड्राइंग रूम भी सुंदर लगने लगता है। उसकी पूरी डेकोरेशन कंप्लीट तभी होती है जब हम अपने सोफ़े पर सारे सामान अच्छे से लगा देते हैं। ड्राइंग रूम एक ऐसी जगह है जहाँ पर कि हमारे गेस्ट आते हैं और हमारा पूरा घर का जो आकलन है ना वो ड्राइंग रूम से करते हैं, इसलिए अपने ड्राइंग रूम को हमेशा बहुत अच्छे से डेकोरेट करके रखिए। लीजिए आपसे बातें करते करते मेरा सोफ़ा makeover कंप्लीट हो गया है। अब आपको बताना है कि ये कैसा लग रहा है। अगर आपको मेरा ये व्लॉग पसंद आया है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरी वीडियो शेयर भी कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करने में बहुत कंजूसी करते हैं आप।
प्रियंका की वीडियो देखने के लिए प्लीज सब्सक्राइब कीजिए Priyanka Ki Duniya vlog।